आइए दोस्तों, मैं इस YouTube वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जानकारी देता हूँ, बताता हूँ दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन और न्यायिक पृथक्करण के बारे में। मूलतः दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन कैसे किया जाना है, जिसे दाम्पत्य अधिकारों का पुनर्स्थापन या पुनः स्थापन के नाम से भी इसको समझा जाता है, समझा जा सकता है। दोस्तों, जबकि पति या पत्नी ने अपने को दूसरे के साहचर्य से किसी युक्तियुक्त प्रतिहेतु के बिना प्रत्याहत कर लिया हो, तब व्यथित पक्षकार दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए जिला न्यायालय या कुटुंब न्यायालय, जिसे परिवार न्यायालय कहा जाता है, में अर्जी द्वारा आवेदन कर सकेगा और न्यायालय ऐसी अर्जी में किए गए कथनों के सत्य के बारे में तथा इस बात के बारे में कि इसके लिए कोई वैध आधार नहीं है कि आवेदन मंजूर क्यों न कर लिया जाए, अपना समाधान हो जाने पर दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन डिग्री कर सकेगा। दोस्तों, दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए डिग्री का निष्पादन निर्णीत ऋणी द्वारा डिग्री का पालन करने की असफलता पर न्यायालय डिग्री धारक पत्नी को आवर्ती संदाय करने हेतु निर्णीत ऋणी को निर्देशित कर सकता है। विजेंद्र बी सिंह बनाम Uma Vijendra Singh A I R 2010 Bombay के मामले में बताया गया है। दोस्तों, स्पष्टीकरण में बताया गया है, जहां यह प्रश्न उठता है कि क्या साहचर्य के प्रत्याहरण के लिए युक्तियुक्त प्रतिहेतु है, वहां युक्तियुक्त प्रतिहेतु साबित करने का भार उस व्यक्ति पर होगा जिसने साहचर्य से प्रत्याहरण किया है। दोस्तों, सरल शब्दों में बात यही है कि अगर पति पत्नी किसी कारणवश अलग रह रहे हैं तो दाम्पत्य जीवन की पुनर्स्थापना के लिए पति हो या पत्नी, दोनों में से किसी भी पक्षकार के द्वारा हिंदू विवाह अधिनियम की धारा नौ के तहत जिला न्यायालय या जहाँ परिवार न्यायालय है, जिसे कुटुंब न्यायालय कहा जाता है, वहाँ जो है आवेदन लगाई जा सकती है और इसका लाभ उठाया जा सकता है। दोस्तों, कानून का जानकार व्यक्ति बने, सुंदर भारत निर्माण में अपना विशेष योगदान प्रदान करें। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।